बात करने वाले हैं A S W versus M R W, Adelaide Striker women's versus Melbourne Renegades women's, Australia women's T twenty Big Bash League का काफ़ी डीपली एनालिसिस करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत कुछ आपको जो है समझ में आएगा। डायरेक्टली मैच के बारे में बात करते हैं क्योंकि काफ़ी कम टाइम बचा हुआ है। Adelaide Striker versus Melbourne Renegades match जो है 29 है वुमेन्स बिग बैश लीग का, ये जो है Karen Rolton Oval Adelaide के वेन्यू पे खेला जाएगा। एक बज के चालीस मिनट पे जो है मैच स्टार्ट होगा, एक बजे के आसपास जो है इसकी लाइनअप लगभग आ जाएगी। टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन करिएगा क्योंकि टेलीग्राम के चैनल पर ही आपको जो है फाइनल अपडेट्स वगैरह देखने के लिए मिलेगी। Telegram Channel की लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है। बात करते हैं यहाँ की पिच रिपोर्ट की, तो देखो इस वेन्यू पे अगर आप देखोगे ना तो भाई बहुत ज़्यादा जो है रन हमें देखते हुए मिले हैं लास्ट के जो है कुछ मैचेस में, जैसे कि ये वाले मैच आप अगर आप देखोगे, ये वाले मैच देखोगे, ये वाले मैच देखोगे, रन देखते हुए यहाँ पर मिले हैं। पिच जो है बैट फ्रेंडली जो है बताई जा रही है, यहाँ पर फास्ट बॉलर्स के साथ साथ स्पिन को जो है अच्छा सपोर्ट मिलता है। स्पिनर्स जो है मिडिल ओवर में गेम में दिखाई देते हैं। चेसिंग करना एक अच्छा जो है ऑप्शन रहता है, तो यहाँ पर जो भी टीम टॉस वन करेगी वो फील्डिंग लेना जो है प्रेफर करेगी। वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिए यार, आपका एक लाइक चैनल को सपोर्ट करेगा, हमें मोटिवेशन मिलेगी, तो वीडियो को लाइक जरूर से किया करें। इस वेन्यू की बात की जाए, टोटल इस वेन्यू पे वुमेन्स के डोमेस्टिक मैचेस 25 हुए हैं, 15 बार बैट फर्स्ट करने वाली टीम ने विन किया है, 9 बार बैट सेकंड करने वाली टीम ने विन किया है। एक सौ इक्यावन रन एवरेज स्कोर है और हाईएस्ट स्कोर 207 रन है, लोवेस्ट स्कोर 29 रन है। 25 मैचेस में क्या हुआ है, यहाँ पर 150 रन से नीचे का स्कोर 10 बार बना है, 150 से 170 रन के बीच में 8 बार बना है, एक सौ, एक सौ सत्तर से 190 के बीच में 6 बार और एक बार यहाँ पर 190 के ऊपर का स्कोर बना है। इस वेन्यू पे इसी सीजन अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पर जो है 2 मैचेस खेले गए हैं, जिसमें एक बार मैच यहाँ पर जो है मात्र 29 रन पे जो है एक टीम पूरी ऑल आउट हो गई है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अच्छा स्कोर यानी कि 177 अच्छा स्कोर बोला जाएगा, 148 भी अच्छा स्कोर बोला है। सेकंड इनिंग में जो है यहाँ पर बैट थोड़ी सी उतनी ईजी नहीं रही है। 21 अक्टूबर और 29 नवंबर को मैच हुए हैं, तो लगभग जो है 8-10 दिन पहले जो है यहाँ पर मैचेस हुए हैं। यहाँ पर डेफिनेटली फ्रेश विकेट बताई जा रही है और जो है आपको इस बार रन अच्छा जो है दोनों ही इनिंग्स में देखने के लिए मिलेगा। हेड टू हेड की रिकॉर्ड की अगर हम बात करें, टोटल जो है 16 टी ट्वेंटी मैचेस हुए हैं Adelaide और रेनेगेड्स के बीच में। 8 बार स्ट्राइकर की टीम ने विन किया है और 8 ही बार जो है रेनेगेड्स की टीम ने विन किया है। लास्ट ईयर इन दोनों ही टीम के बीच में 2 मैचेस हुए थे, एक मैच जो है मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम ने विन किया था, एक मैच Adelaide स्ट्राइकर की टीम ने विन किया था। लास्ट ईयर इनके बीच में 3 मैचेस हुए थे, मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम ने 2 मैचेस जो है विन किए थे। 2021 में इन दोनों ही टीम के बीच में 2 मैचेस हुए थे, रेनेगेड्स की टीम ने जो है दोनों मैचेस विन किए हैं। वैसे अगर आप करंट फॉर्म देखोगे ना तो Adelaide स्ट्राइकर की टीम, इन्होंने अभी तक टूर्नामेंट में 7 मैचेस खेले हैं, 5 मैच विन किया है, पॉइंट्स टेबल में सेकंड पोजीशन पे है, बहुत अच्छी फॉर्म में है, बैक टू बैक अपने 3 मैचेस जो है विन करके आ रहे हैं Adelaide स्ट्राइकर की टीम। जबकि अगर आप मेलबर्न रेनेगेड्स का देखोगे ना, मेलबर्न रेनेगेड्स अपने लास्ट के पाँचों मैच जो है हार के आ रही है, बैक टू बैक मैचेस हारी है, 7 मैच खेली है जिसमें सिर्फ एक मैच इन्होंने विन किया है, बाकी 6 के 6 मैच जो है इन्होंने लॉस किया है।
Adelaide स्ट्राइकर के और जो है मेलबर्न रेनेगेड्स के लास्ट फाइव मैच आप यहाँ पर जो है पूरा देख सकते हो कि किस डेट को खेला है, किस टीम के अगेंस्ट में खेला है, कितना स्कोर है, बैट फर्स्ट किया, सेकंड किया, विन किया या लॉस किया, ये डिटेल्स आपको देखने के लिए मिलती है। डेफिनेटली यहाँ पर जो फेवरेट टीम रहने वाली है ना, वो Adelaide स्ट्राइकर की टीम जो है फेवरेट रहने वाली है। अगर हम बात करें प्लेइंग इलेवन की, कैटी मैक के साथ में लॉरा वोल्वार्ट आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे थालिया मैग्राथ हैं, उसके बाद ब्रिज पैटिशन है, डी गिब्सन है, उसके बाद जॉर्जिया एडम्स है, एडो ओनील है, अमंदा वेलिंगटन है, जिम्मा ब्रेसबी है, मेगन स्कट है और उसके बाद जो है मुंक्स वागे है। तो ये जो है Adelaide स्ट्राइकर टीम की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल भी हमने लिखे हुए हैं, मोस्टली आपको राइट हैंडेड बैटर दिखाई देंगी। रेनेगेड्स टीम की अगर हम बात करें, टेनी बेनमाउंट के साथ में हेली मैथ्यूज आपको ओपन करते हुए नजर आएंगी। वन डाउन पे काउंटी वेब है, उसके बाद हरमनप्रीत कौर है, जेस डफिन है, जॉर्जिया प्रेस्टवीज है, जॉर्जिया बेरहम है, जे डूली है, सारा कोटी है, ईला हेवार्ड है और सारा कैंडली है। ये मेलबर्न रेनेगेड्स की प्लेइंग इलेवन है। प्लेयर रोल इनके भी लिखे हुए हैं, तो दोनों ही टीम की playing eleven with batting order player role लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। स्ट्राइकर टीम की अगर हम बात करें, कैटी मैक अच्छा करते हैं, अपने दिन पे अच्छा करके आपको दे सकते हैं। इकहत्तर रन, बत्तीस रन, अड़तालीस रन और छियासी रन। लास्ट के छः मैचेस में अगर आप देखोगे तो एक बार दो रन पे आउट हुई, बाकी तीन रन पे, लेकिन हेड टू हेड में एवरेज उतना अच्छा नहीं है। वेन्यू पे रिकॉर्ड अच्छा है, चौंतीस का इनका एवरेज है। लॉरा वोल्वार्ट की बात करें, साउथ अफ्रीका की बहुत ही अच्छी बैटर है, लास्ट के दो मैच काफ़ी बेकार गए हैं। बाकी तालिया मैग्राथ जो है बेस्ट ऑप्शन रहेंगी सीवीसी के लिए। लास्ट मैच में तीस रन प्लस एक विकेट, बीस रन प्लस एक विकेट, यहाँ पर इकतीस रन, चौंतीस रन प्लस दो विकेट, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है दे रही हैं बैट से और बॉल से। ब्रिज पैटिशन ने इस सीजन काफ़ी कमाल किया है यार। अगर आप देखोगे पैंतीस रन, सत्तर रन, सत्ताईस रन, तो भाई स्कोर कर रही हैं, टीम को जब जब जरूरत पड़ रही है स्कोर कर रही हैं। दूसरी तरफ डी गिब्सन की बात करें, बॉल कर रही हैं लेकिन उसका एडवांटेज इनको नहीं मिला है। हालांकि एक कंप्लीट ऑलराउंडर ही जो है इनको मान के चलना। जॉर्जिया एडम्स भी जो है बुरी तरीके से फ्लॉप रही हैं। अगर आप लास्ट की इनकी इनिंग्स देखोगे बहुत बुरी तरीके से फेल रही हैं। अमंदा वेलिंगटन की बात करें, तीन तीन विकेट लेके आ रही हैं बैक टू बैक दो मैचेस में, और यहाँ पर भी तीन विकेट लिया था, तो भाई गुच्छों में विकेट लेती है और रन भी करके आपको दे सकती है। मेगन स्कट की बात करें, मेगन स्कट फॉर्म में है, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, तो विकेट्स निकाल रही हैं। हेड टू हेड के सोलह मैचेस में सोलह विकेट है, वेन्यू पे बत्तीस मैचेस में अट्ठाईस विकेट है, तो रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। ये लास्ट मैच की जो है Adelaide स्ट्राइकर वुमेन्स की जो है बॉलिंग डिटेल्स है। दो विकेट मेगन स्कट, तीन विकेट अमंदा वेलिंगटन, एक विकेट थालिया मैग्राथ। और किसने कौन सा ओवर डाला था वो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। मेगन स्कट ने पावर प्ले और डेथ में गेंदबाजी कर रही हैं अमंदा वेलिंगटन के साथ में। ये चीज़ जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, जरूर से ध्यान दिया करिए। टेनी बेनमाउंट की अगर मैं बात करूं, सैंतालीस रन, तैंतालीस रन, तीस रन, चौंतीस रन, तो ऐसे डिसेंट इनिंग्स खेलने के लिए जानी जाती हैं। बाकी लास्ट के दो मैच में ये भी जो है फ्लॉप रही हैं। हेड टू हेड में तेईस का एवरेज है, वेन्यू पर उन्नीस का एवरेज है। हेली मैथ्यूज बहुत ही शानदार ऑप्शन है, बैट बॉल दोनों से परफॉर्म करती हैं। लास्ट मैच अगर आप देखोगे काफ़ी बुरी तरीके से जो है फेल रही थी। हालांकि अगर आप देखोगे पंद्रह रन प्लस तीन विकेट, बारह रन प्लस दो विकेट, बीस रन प्लस तीन विकेट, इकतीस रन प्लस एक विकेट, बहुत ज़्यादा अच्छा तो परफॉर्म नहीं कर रही हैं, लेकिन सी बी सी के लिए one of the best option आपको मिलती हैं।
सी वेब अपने दिन पे बहुत अच्छा करके दे सकती है। लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग भी कराई थी, याद रखिएगा एडवांटेज के रूप में आ सकती हैं। हरमनप्रीत कौर अगर आप देखोगे ना, हर मैच में बंदी ने अच्छा किया हुआ है, बहुत शानदार कर रही है। लास्ट मैच में भी सैंतालीस रन किए थे। इसके बाद कुछ खास ऑप्शन यहाँ पे हमें नहीं दिखती है। सारा कोट्टी जरूर से जो है बढ़िया प्लेयर है, लास्ट मैच में विकेट ले रही, लेकिन उसके पहले दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, इक्कीस रन, एक विकेट, दो विकेट, तो विकेट्स निकाल रही हैं हर मैच में। ये लास्ट मैच की जो है मेलबर्न रेनेगेड्स की बॉलिंग डिटेल्स है। सारा कैंडली को लास्ट मैच में दो विकेट मिले थे। बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो इनकी टीम जो है हमेशा से लॉस कर रही है बहुत ही बुरी तरीके से। जॉर्जिया वेरहम भी जो है आजकल बैट से परफॉर्म कर रही हैं। इनका आप देखोगे जॉर्जिया वेरहम ने 36 रन किए हैं, सैंतालीस रन किए हैं, 30 रन किए हैं, 25 रन किए हैं, 44 रन किए हैं, जबकि जो है विकेट लेस रही हैं। तो बैट करना जो है अब आ गया है, लेकिन बॉल करना जो है धीरे धीरे बोल रही हैं। अब ये लास्ट मैच की मेलबर्न रेनेगेड्स की बॉलिंग की बात हो गई। अब बात करते हैं टॉप पिक्स की, किस किस प्लेयर को आपको लेना चाहिए। Georgia Wareham, Harmanpreet Kaur, Tahlia McGrath, Hayley Matthews, Bridge Patterson, उसके बाद Laura Wolvaardt, Tahnee Beaumont, Amanda Wellington. ये आठ मैंने आपको अच्छी अच्छी प्लेयर बनाई बताई है जो कि आप स्मॉल लीग की टीम में इनको रखना चाहिए आपको। स्मॉल लीग में सीबीसी बात करें, जॉर्जिया वेरहम, हरमनप्रीत कौर, थालिया मैग्राथ और हेली मैथ्यूज, ये चार सबसे बेस्ट आपको ऑप्शन मिलती हैं क्योंकि ये चार ही जो है परफॉर्म कर रही हैं और मोस्टली लोग इन्हीं को जो है सीबीसी करके लेके आएंगे। तो आपको भी मैं रिकमेंड करूंगा स्मॉल लीग में इन्हीं चार को जो है आप सीबीसी करो। ग्रैंड लीग में अगर आप जा रहे हो तो ब्रैड पैटिशन को ट्राई करना as a vice captain, captain मत करना, वाइस कैप्टन ट्राई कर लेना। लॉरा वोल्वार्ट को एज अ कैप्टन आप ट्राई कर सकते हो, बढ़िया ऑप्शन है। बेन माउंट को आप कैप्टन कर सकते हो, अपने दिन पे बहुत अच्छा करके दे सकती है। अमंदा वेलिंगटन, अगर इनकी पहले बॉल आती है ना, हंड्रेड परसेंट इनको जो है सी वी सी दोनों करना, एक एक टीम में बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाली हैं। यहाँ पर हमने जो है Adelaide स्ट्राइकर वुमेन्स की पूरी full score detail, Melbourne Renegades की पूरी फुल स्कोर डिटेल, दोनों ही टीम की स्कोर डिटेल शेयर करी है, तो यहाँ पर इनकी स्कोर डिटेल भी आप देख सकते हैं। गाइज ये आपका अपना ही टेलीग्राम का चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Telegram Channel की लिंक मिल जाएगी। Telegram Channel पर आपको टॉस की इन्फॉर्मेशन बताई जाती है, playing eleven, dream eleven team, सभी चीज़ें मिलती हैं। तो टेलीग्राम का चैनल आप जरूर से ज्वाइन करें। हंड्रेड परसेंट यहाँ पर आपके साथ में मैं टीम शेयर करने वाला हूँ, टेलीग्राम का चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। अब अपनी हम Adelaide स्ट्राइकर और मेलबर्न रेनेगेड्स की टीम जो है रेडी कर लेते हैं। गाइज अगर मैं बात करूं यहाँ पर अपनी टीम की, तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से ही शुरुआत करेंगे। विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको ब्रिज पैटिशन, जे डूली दो ऑप्शन मिलती है। अब देखो यहाँ पे ब्रिज पैटिशन अच्छा कर रही हैं, जबकि जे डूली भी बहुत ही शानदार ऑप्शन है, ग्रैंड की टीम में जरूर से ट्राई कर लीजिएगा। हरमनप्रीत कौर, कैटी मैक दोनों डायरेक्टली हमारी टीम में आएंगे। मैंने लॉरा वोल्वार्ट को लिया है, बेन माउंट को भी यहाँ पर अपनी टीम में लिया है। अब देखो इन दोनों में से किसी एक को अगर आप ड्रॉप करते हो ना तो आप अल्ट्रा क्लीन स्वीप भी कर सकते हो, क्योंकि क्या पता कोई एक जो है इनमें से फेल हो जाए, लेकिन थोड़ा सा रिस्क तो ज़रूर से रहेगा इन दोनों ही प्लेयर पे, टेनी बेनमाउंट, लॉरा वोल्वार्ट और कैटी मैक पर भी इवन अगर मैं बात करूँ तो। हेली मैथ्यूज को लिया है, तालिया मैगराथ, गोर्जिया जो है वेरहम हमारी टीम में डायरेक्टली आएंगे, डी गिब्सन और जो है गोर्जिया एडम्स दोनों जो है इंग्लैंड की प्लेयर हैं और जो है ऑलराउंडर है, अच्छा परफॉर्म करती हैं। किसी एक को चाहो तो ले सकते हो, मेरे पास जगह नहीं है, मैं नहीं ले पा रहा हूँ। मैंने अमंदा वेलिंगटन को लिया है, मेगन स्कट को अपनी टीम में लिया है और साथ ही साथ सारा कोटी को अपनी टीम में लिया है। सीबीसी की बात करें, हेली मैथ्यूज मेरी कैप्टन रहेंगी और वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं तो तालिया मैगराथ को यहाँ पर मैंने वाइस कैप्टन से दी है। आप हरमनप्रीत कौर या फिर जो है जॉर्जिया वेयरहम के भी साथ में एज अ वाइस कैप्टन जा सकते हो, दोनों ये भी अच्छी ऑप्शन है। टीम प्रीव्यू की बात करते हैं, छः पाँच का कॉम्बिनेशन बनाया है। ब्रिज पैटिंसन हमारी टीम में, टेरी मैन माउंट है, लॉरा वोल्वार्ट है, हरमनप्रीत कौर है, कैटी मैक है, हेली मैथ्यूज है, तालिया मैगराथ है, जॉर्जिया वेयरहम है, मेगन स्कट है, अमांडा वेलिंगटन है, सारा कोटी है। टीम काफ़ी सेफ और अच्छी लग रही है। इस टीम के साथ में मैं पार्टिसिपेट करूंगा या नहीं, फाइनल अपडेट्स आपको Telegram Channel पर देखने के लिए मिल जाएगी। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्त अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर देना। ऐसे ही चैनल को देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में।